Excel एक काफ़ी पावरफुल टूल है, लेकिन इस टूल से आपका डेटा चोरी ना हो जाए या आपके डेटा को कोई आपकी मर्जी के बिना एडिट ना कर दे या आपकी शीट का कोई स्ट्रक्चर चेंज ना कर दे, इसके लिए Excel के अंदर बहुत सारे फीचर्स हैं जिससे आप अपने सेल्स को, जिससे आप अपने सेल्स मतलब Excel की शीट के सेल्स को, पूरी की पूरी शीट को, पूरी workbook को और अपने इस शीट के स्ट्रक्चर को जो है वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड कर सकते हैं। बहुत ही कमाल के फीचर्स हैं, अगर आप इन्हें यूज़ करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और आपके दिमाग में कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर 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 बताइएगा। Excel की और बहुत सारी वीडियोस हैं, उसकी playlist आपको यहाँ पे आई बटन में कहीं पे मिल जाएगी, उस पर क्लिक कीजिएगा और उन वीडियोस को बैठ के बिंज वॉच कर लीजिएगा, काफी कुछ सीखने को आपको मिलेगा। अब हम जानते हैं कि कैसे जो है आप लोग Excel के इस पासवर्ड फीचर का यूज करके प्रोटेक्शन कर सकते हैं अपनी workbook की, शीट की और अपने डेटा की, और कैसे आप लोगों को परमिशन दे सकते हैं कि वो सिर्फ कुछ सेल्स जो हैं उन्हें एडिट कर पाए, पूरी वर्कशीट को, पूरी शीट को या पूरी workbook को एडिट ना कर पाए। आइए अब हम लोग सीखेंगे कि कैसे आप लोग Excel शीट के अंदर किसी एक सेल को प्रोटेक्ट कर सकते हो, पूरी शीट को जो है आप पासवर्ड प्रोटेक्टेड कर सकते हो, या पूरी की पूरी workbook को भी आप पासवर्ड प्रोटेक्टेड कर सकते हो। ध्यान से सारी बातें सीखिएगा और इसको अपने साथ साथ Excel में अप्लाई करके भी देखिएगा, और जो भी आपके पास डाउट हो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर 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 मुझे बताइएगा। अच्छा, अब ज़रा देखिए, फॉर एग्जांपल ये एक डेटा है और ये डेटा जो है मैं अपने ऑफिस में, मेरे मान लेते हैं मेरे बहुत सारे स्टोर्स हैं, कोई फरीदाबाद में है, कोई पानीपत में है, कोई सोनीपत में है और कुछ जो है वेस्ट बंगाल में है। मेरे पास चार प्रोडक्ट्स हैं, चार प्रोडक्ट्स की सेल जो है मैं यहाँ पे एक पर्टिकुलर स्टोर से मंगवा रहा हूँ एक पर्टिकुलर क्वार्टर की। अब मैं क्या चाहता हूँ कि बस वो जिसको मैं शीट भेजूँ वो सिर्फ ये डेटा फिल कर पाए, सिर्फ ये डेटा फिल कर पाए, वो इन कॉलम्स को, इस कॉलम को या फिर इस रो को बिल्कुल भी छेड़ ना पाए, ना ही वो प्रोडक्ट्स को एडिट कर पाए, ना ही वो मंथ्स को एडिट कर पाए। मैं चाहता हूँ वो सिर्फ इस पार्ट को जो है एडिट कर पाए। तो मुझे क्या करना होगा, देखिए, अच्छा एक बात, जब भी आप किसी सेल को देखेंगे, आप किसी भी सेल पे जाइए, उसके बाद कंट्रोल वन प्रेस कीजिए और उसके बाद आपके पास ना यहाँ पे एक प्रोटेक्शन के नाम से एक टैब होता है। जब आप फॉर्मेट सेल के डायलॉग बॉक्स में जाते हैं वहाँ पे आप देखेंगे बाय डिफ़ॉल्ट ये लॉक्ड होता है। Let me repeat, by default ये लॉक्ड होता है। ओके, अच्छा अब हम क्या करेंगे, हम इनको सबको सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल वन प्रेस करके देखते हैं, ये भी बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो लॉक्ड है। ओके, अब हम क्या करना चाहते हैं, अगर मैं इसको बाय डिफ़ॉल्ट लॉक्ड ही रहने दूंगा और मैं अगर आ, शीट को पूरा का पूरा प्रोटेक्ट कर दूंगा, यहाँ पे रिव्यू ऑप्शन में जाके, ये रिव्यू ऑप्शन है और यहाँ पे प्रोटेक्ट शीट आ रहा है, अगर मैं ऐसा कर देता हूँ तो क्या होगा, तो उस केस में मेरे सारे सेल्स लॉक हो जाएंगे, सारे सेल्स, मतलब आप कुछ भी एडिट नहीं कर पाएंगे। मैं आपको करके दिखाता हूँ। मैंने उसको लॉक रहने दिया, मैंने प्रोटेक्ट शीट पे गया, ये मुझसे पूछता है पासवर्ड। पासवर्ड पे ज़रा स्ट्रिक्ट रहिएगा क्योंकि अगर आप पासवर्ड भूल गए तो आप अपनी शीट खो देंगे और आप उसको कभी वापस नहीं पा पाएंगे। अब आप किसी भी सेल में जाके कुछ एडिट करने की कोशिश करेंगे तो ये आपको एडिट नहीं करने देगा, लेकिन मैं तो चाहता हूँ कि ये जो हमारा सेल वाला डेटा है ये एडिट कर पाए जिस व्यक्ति के साथ मैं शीट शेयर करूँ। तो उसका तरीका मैं आपको बताता हूँ। पहले इसको अनप्रोटेक्ट करते हैं, वापस रिव्यू टैब में जाके अनप्रोटेक्ट, और मैं इसमें अपना पासवर्ड डालता हूँ।
अब देखिए ये यहाँ पे दोबारा प्रोटेक्ट शीट का ऑप्शन आ गया, यानी कि अभी पासवर्ड प्रोटेक्टेड नहीं है ये पर्टिकुलर शीट। ओके, अब ध्यान से देखिएगा, पहले मैं इन सेल्स को सिलेक्ट करूंगा, कंट्रोल वन प्रेस करूंगा, protection format cell, format cell वाले डायलॉग बॉक्स के अंदर प्रोटेक्शन के अंदर जाऊंगा और इस लॉक को अनचेक कर दूंगा। याद रखिएगा इन सेल्स को सिलेक्ट करके मैंने अनचेक किया है। अब मैंने ओके प्रेस कर दिया। अब मैं वापस से क्या करूंगा, रिव्यू टैब में जाऊंगा। रिव्यू टैब में जाने के बाद अब मैं प्रोटेक्ट शीट पे क्लिक करूंगा और अब मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल दूंगा जो भी मुझे रखना है। ओके, अब आप देखिए कि मैं पूरी शीट में सिर्फ यही सेल्स जो है एडिट कर सकता हूँ। देखिए मैं करके दिखाता हूँ, 4560, मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही है। लेकिन अगर मैं किसी और सेल पे जाके कुछ करता हूँ तो ये आपको क्या बोलता है, द सेल और chart you are trying to change is on a protected sheet. Okay, to make a change और टू मेक अ चेंज आपको क्या करना पड़ेगा, अनप्रोटेक्ट द शीट, और आपको एक पासवर्ड भी आपसे मांगा जा सकता है। ओके, तो ये बात जो है आपने ध्यान रखनी है कि यहाँ पे आप लोगों को मैंने ये चीज़ सिखाई है कि आप कैसे किसी एक सेल को जो है या बहुत सारे सिलेक्टेड सेल्स को जो है प्रोटेक्ट कर सकते हैं किसी के भी एडिट करने से। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर जब आप किसी को कोई टेम्पलेट भेजते हैं, आप उससे कुछ फिल करवाना चाहते हैं, तो हमेशा ऐसे ही कीजिए, आप सिर्फ जहाँ पे उससे डेटा चाहते हैं उस सेल को जो है आप एडिटेबल रहने दीजिए। जस्ट टू रिपीट, आप किसी भी सेल को अगर एडिटेबल रहना चाहते हैं, पहले इसको अनप्रोटेक्ट कर देता हूँ मैं शीट को। आप किसी भी सेल को अगर एडिटेबल रखना चाहते हैं, कंट्रोल वन दबाइए, प्रोटेक्शन में जाके उसके लॉक को अनचेक कर दीजिए, फिर जाके यहाँ से जो है शीट को प्रोटेक्ट कर दीजिए। इस तरीके से आप एक सेल को क्या रख सकते हैं, आप एक सेल को रख सकते हैं एडिटेबल, बाकी पूरी शीट को आप लोग रख सकते हैं क्या, अनएडिटेबल, यानी कि पासवर्ड प्रोटेक्टेड। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए मैंने एक शीट और इंसर्ट कर दी है और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ budget, budget sheet. Okay, budget sheet में मैं यहाँ पे ऐसे लिख देता हूँ सेल बजट, जस्ट एक आपको दिखाने के लिए, sale budget is equal to let us say fifty eight thousand, ऐसे मैंने रैंडम नंबर यहाँ पे लिख दिया। और अब मैं यहाँ पे प्रोटेक्टिंग सेल वाली शीट में जाता हूँ, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक फॉर्मूला लगा देता हूँ कि बजट शीट से जो है यहाँ से ये उठ के आना चाहिए, राइट। अब आप अगर इस पर जाएंगे और फॉर्मूला बार में देखेंगे तो ये बजट शीट से यहाँ से यहाँ से इसको उठा रहा है। अब क्या होता है कि मैं चाहता हूं कि मेरा कोई भी इस शीट का नाम एडिट ना कर पाए, क्योंकि यहाँ पे फॉर्मूला लगा हुआ है, मेरी कोई भी स्ट्रक्चर को चेंज ना कर पाए जो भी स्ट्रक्चर बना हुआ है। आप उस स्ट्रक्चर को अगर प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो आपने कहाँ जाना है, आपने जाना है प्रोटेक्ट workbook में, राइट। और देखिए यहाँ पे आपके पास जो है स्ट्रक्चर वाले टैब में पहले से ही चेक्ड आ रहा है, तो आप प्रोटेक्ट workbook करेंगे तो मैं फिर से यहाँ पे पासवर्ड डाल देता हूँ। पासवर्ड मत भूल जाइएगा, गड़बड़ हो जाएगी। ओके, री एंटर पासवर्ड लीजिए। अब आप इस पर अगर क्लिक करते हैं तो आपके पास देखिए कोई भी ऑप्शन जो है वो ढंग से आ नहीं रहा है, सारे ऑप्शन जो है वो ग्रेड आउट है, ग्रेड आउट। ना ही आप टैब कलर चेंज कर सकते हैं, ना आप इसे हाइड अनहाइड कर सकते हैं, ना ही आप इंसर्ट कर सकते हैं, ना ही कोई डिलीट, ना ही रीनेम, ना ही मूव और कॉपी। एक बार मैं इसको अनप्रोटेक्ट करता हूँ, ये देखिए मैं यहाँ पे गया और अनप्रोटेक्ट के लिए मैंने दोबारा से अपना पासवर्ड डाला। अब आप देखिए सारे ऑप्शंस आपके पास आ जाएंगे। You want to delete it, delete it, you want to rename it, rename it. हम इसको रीनेम करके देखते हैं, जैसे राइट, मैंने इसको क्या कर दिया, रीनेम। अब यहाँ पे फॉर्मूला तो अपने आप उठा लेगा, ये तो इंटेलिजेंट है, बट कल को कोई इसको डिलीट ही कर दे। लो जी, अब बताओ यहाँ पे आपका फॉर्मूला बिगड़ गया। इसलिए अब देखिए, और मज़े की बात है, शीट एक बार डिलीट हो जाए तो वापस भी नहीं आ सकती है, राइट। सो बजट शीट मैंने दोबारा डाल दी और ऐसे मैं यहाँ पे एक रैंडम नंबर लिख देता हूँ, सेल बजट 58,000 या कुछ भी लिख दो, 58,900, राइट। अब मैं इस पे जो है ये फॉर्मूला दोबारा लगाता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि आप इसको कैसे सेव कर रख सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया, आप इस शीट के ऊपर जाते हैं, आप कहीं पे भी जाइए, उसके बाद जो है प्रोटेक्ट workbook कर दीजिए, स्ट्रक्चर आपका चेक रहना चाहिए, पासवर्ड डाल दीजिए, ये लीजिए मैंने पासवर्ड डाल दिया और अब जो है इसको कोई भी छेड़ नहीं सकता है। इसको आप उठा के यहाँ भी नहीं कर सकते, आप इसको उठा के कहीं भी नहीं कर सकते, आप नई शीट भी जो है वो ऐड नहीं कर सकते, नथिंग डूइंग, जो आपने दे दिया वही रहेगा। तो इस तरह से आप जो है अपने Excel की workbook के स्ट्रक्चर को जो है वो सिक्योर कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि पूरी की पूरी workbook को अगर लॉक करना है तो आप क्या कर सकते हैं। तो उसके लिए भी जो है हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं और वो ऑप्शंस आपने जो है कैसे एक्सरसाइज करने हैं मैं आपको वो जल्दी से बता देता हूँ। तो अगर आप पूरी की पूरी workbook को जो है प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, आप फाइल टैब के अंदर जाएंगे और फाइल टैब प्रेस करने के बाद जो है आपको इन्फो टैब के अंदर जाना है। इन्फो टैब जैसे आप प्रेस करते हैं, पहला ऑप्शन आता है प्रोटेक्ट workbook. तो प्रोटेक्ट workbook में आपके पास है always open, read only, encrypt with password. हम लोग लगाना चाहते हैं पासवर्ड, राइट। सो, uh, हम लोग जल्दी से लगा देते हैं पासवर्ड। पासवर्ड फिर से एक रिक्वेस्ट, पासवर्ड अगर आप भूल गए तो समझ लीजिए आप भूल गए। लीजिए अब मेरी जो है ये workbook हो गई है पासवर्ड प्रोटेक्टेड। फॉर एग्जांपल अब मैं क्या करता हूँ, uh, अब मैं इस workbook को जो है वो क्लोज कर देता हूँ, ओके, और मैंने इसको सेव भी कर दिया। अब मैं अगर अपनी इसी workbook को Excel Tutorials के नाम से जो workbook है मैं इसको ओपन करना चाहता हूँ, तो देखिए जैसे मैं ओपन करूँगा ये मुझसे मांगेगा पासवर्ड, और जब तक मैं पासवर्ड नहीं मांगूंगा, पासवर्ड नहीं दूंगा, तब तक ये मुझे एक्सेस नहीं करने देगा। और यहाँ दिया मैंने पासवर्ड, प्रेस किया ओके, मैंने इसको कर लिया एक्सेस। तो जल्दी से जो भी हमने अभी तक सीखा उसको हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। अगर आप सेल्स को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, जिन, जिन सेल्स को आप लोग एडिटेबल रखना चाहते हैं, आप वहाँ जाइए, कंट्रोल वन कीजिए, प्रोटेक्शन पर जाके यहाँ पे पहले बाय डिफॉल्ट लॉक्ड होता है, इसे आप अनचेक कर दीजिए और उसके बाद जाके प्रोटेक्ट शीट में जाके अपना पासवर्ड डाल के आप इसे जो है क्या कर सकते हैं, पासवर्ड प्रोटेक्टेड कर सकते हैं पूरी शीट को, except these editable cells. Okay, जो भी सेल्स आप सेलेक्ट करके उनका लॉक अनचेक कर देंगे, कंट्रोल वन वहाँ पे कंट्रोल वन प्रेस करके, वो सेल्स एडिटेबल रह जाएंगे, बाकी सेल्स जो हैं आप लोग एडिट नहीं कर पाएंगे, यानी कोई और व्यक्ति एडिट नहीं कर पाएगा। अगर आप अपनी शीट का स्ट्रक्चर, workbook का स्ट्रक्चर आप लोग जो है वो प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, रिव्यू में जाएंगे, प्रोटेक्ट शीट में जाएंगे, सॉरी रिव्यू में जाएंगे और उसके बाद प्रोटेक्ट workbook में जाएंगे, स्ट्रक्चर यहाँ पे चेक्ड इन रहेगा और आप लोग अपना पासवर्ड डाल देंगे। अगर आप लोग अपनी फाइल को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो आप फाइल टैब में जाएंगे, अपनी workbook को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं फाइल टैब में जाएंगे, इन्फो में जाएंगे और यहाँ पे जो है आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। मेरी ये फाइल पहले से प्रोटेक्टेड है, तो आपको देखिए यहाँ पे अगर आप इसको हटाना चाहते हैं तो आप इसको ओके कर दीजिए और ये आपकी जो है अब पासवर्ड अनप्रोटेक्टेड हो चुकी है। आप दोबारा करेंगे encrypt विद पासवर्ड, पासवर्ड डाल दीजिए, राइट। तो इस तरह से आप अपने Excel में काफ़ी सारी सेफ्टी फीचर्स जो है उनको यूज़ कर सकते हैं।
राइट। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और सबके साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। इसकी जो सबसे पुरानी वीडियोस हैं वो देखिए, अगर आप एक्सेल सीखना चाहते हैं आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, राइट। स्किल नाइन्टी वन डॉट कॉम एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा, वहाँ पे आपको Excel Club मिलेगा जिसमें 4500 प्लस लोग जो हैं इस समय हैं। India का सबसे बड़ा Excel Club आज की डेट में वही है जहाँ पे आपको आपकी हिंदी भाषा में इंग्लिश और हिंदी का मिक्सचर जिसमें हम बात करते हैं वहाँ पे आपको एक्सेल सिखाया जा रहा है। बहुत बहुत सारे लोगों के इंटरव्यूज़ भी हैं और उसमें स्पेशल, अ, सेशंस भी हैं एक्सेल फॉर फाइनेंस को लेके जो आपको बहुत अच्छे लगेंगे, और फाइनेंशियल मॉडलिंग के भी दो इंट्रोडक्टरी लेक्चर आपको वहाँ पे मिल जाएंगे, right. With this note guys, thank you very much, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हाँ मित्रों, सीखते रहें क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। Bye bye and take care, God bless you.